इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। धोल-ASP tablet एक combination वाली दवा है जिसका उपयोग मांसपेशियों में दर्द, जोडों के दर्द और operation के बाद दर्द जैसी विभिन स्थितियों में दर्द और सूजन को दूर करने के लिए किया जाता है इस प्रकार यह rheumatoid arthritis, ankylosing spondylitis और osteoarthritis जैसी समस्याओं में दर्द और सूजन को प्रभावी धंग से कम करता है। धोल-ASP tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधी के अनुसार ही लिया जाना चाहिए। पेट को बचाने के लिए भोजन या प्रक्षित नहीं है। तब तक दवा को नियमित रूप से ले जाना महत्वपूर्ण है। इस दवा के कुछ सामाने side effect में मिचली आना, उल्टी, पेट में दर्द, अपच, सीने में जलन, भूक में कमी और डायरिया यानी की दस्त शामिल हैं। अगर आप इस दवा को दीर कालिक उपचार के लिए ले रहे हैं, तो आपका डॉक्टर नियमित रूप से अपने किड्नी फंक्षन, लिवर फंक्षन और रक्त के घटकों की निगरानी कर सकता है। दीर कालिक उप्योग से पेट में रक्तसराव और किड्नी की समस्याएं जैसी गंभीर जटिलताएं ह हो सकती हैं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को धोल ASP टैबलेट लेने की सलाह नहीं दी जाती। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।